जय हिंद बच्चों। तो हम आपके लिए क्लास टेंथ का अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 का क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं। तो ये क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इस क्वेश्चन पेपर को ज़रूर से देखिएगा और इसके जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप प्रॉपर अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके हाफ ईयरली एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। साथ में आप सभी बच्चों के लिए हमने टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp ग्रुप बनाया हुआ है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप लोग उसे ज़रूर Join कर लीजिएगा। वहीं पर आपको जो रिलेटेड पीडीएफ्स हैं, मॉक टेस्ट वगैरह जो आपकी पेपर्स की पीडीएफ हैं वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएंगी, तो आप लोग उन ग्रुप्स को ज़रूर Join कर लीजिएगा। साथ में अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हम लोग अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 का कक्षा 10 का विषय विज्ञान का प्रश्न पत्र देखने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर खंड का सबसे पहला हमारा बहुविकल्पीय प्रश्न आता है। बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं जो आपका एक अंक का होता है, यानी कि क्लास नाइन्थ और टेंथ में 20 ऑब्जेक्टिव ओएमआर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं जो आपको ओएमआर शीट पर करने होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग वो क्वेश्चंस को देखेंगे, इसके बाद हम लोग रिटन क्वेश्चंस को देखेंगे। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम होता है। तो आपको पता होगा कि प्रिज्म द्वारा विचलन सबसे अधिक किसका होता है। तो सबसे अधिक जो विचलन है वो बैगनी रंग का होता है। किसका होता है? बैगनी रंग का जो विचलन है वो सबसे अधिक होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, बैगनी रंग का। नेक्स्ट है, किसी चालक में धारा का प्रभाव होता है। तो किसी चालक में धारा का प्रभाव होता है, तो किसी चालक में धारा का प्रवाह तभी होता है, कब होता है? जब उसमें इलेक्ट्रॉनों, इलेक्ट्रॉन उपस्थित हो। क्या हो? जब उसमें इलेक्ट्रॉन उपस्थित हो, यानी कि किसी चालक में धारा का प्रवाह यानी कि प्रवाह इलेक्ट्रॉन द्वारा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है। तो मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं तो वो क्या होता है? उसे हम लोग रेटिना भी कहते हैं और उसे हम लोग दृष्टि पटल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दृष्टि पटल भी कहते हैं। अगर आपको रेटिना मिल जाता है तो रेटिना भी आपका आंसर करेक्ट है, साथ में दृष्टि पटल भी। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, यदि लेंस की क्षमता प्लस वन डी का मतलब है डायोप्टर है तो इसकी फोकस दूरी होगी। तो आपको एफ बराबर क्या होता है, वन अपॉन डी होता है। क्या होता है, वन अपॉन डी या हंड्रेड अपॉन डी। तो हंड्रेड अपॉन डी होता है तब होता है जब सेंटीमीटर में होता है फोकस दूरी, और जब वन अपॉन डी होता है तो फोकस दूरी मीटर में होती है। तो यहाँ पर क्योंकि सारी आपको सेंटीमीटर में दिख रही है इसलिए हम लोग हंड्रेड अपॉन डी लिखेंगे, यानी कि डायोप्टर यानी कि क्षमता यानी कि पी कितनी है, एक है, तो आएगा सौ सेंटीमीटर, यानी कि फोकस दूरी कितनी होगी, सौ सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत धारा मापने का यंत्र है। तो विद्युत धारा मापने का यंत्र क्या होता है, तो विद्युत धारा मापने का यंत्र होता है आमीटर। क्या होता है, अमीटर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निकट दृष्टि दोष दृष्टि क्षेत्र में पीड़ित व्यक्ति को यह दोष यह दोष दूर करने के लिए किस लेंस से दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो निकट दृष्टि दोष में पीड़ित व्यक्ति को जो है निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं, तो वो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगर आपका हाफ ईयरली एग्जाम पेपर हो जाता है तो आप लोग जो है अपनी पेपर्स की पीडीएफ भेज सकते हैं हमारे पास पेपर्स की सोल्यूशन के लिए। WhatsApp WhatsApp नंबर है nine five eight zero zero two three three two one. इस पर आप लोग जो अपनी पीडीएफ भेज देंगे तो हम उन क्वेश्चंस को आपके एग्ज़ाम के लिए उनको सॉल्व करवा देंगे, जिससे आपका जो प्री बोर्ड एग्ज़ाम होगा तो उसमें भी आपको क्वेश्चंस में मदद मिलेगी। इसके बाद है ओम के नियम का सूत्र है। तो आपको पता है ओम का नियम का सूत्र क्या होता है, आर बराबर वी अपॉन आई, यानी कि V equal to I R, ये हमको देखना है। तो V V equal to I R किससे मैच करेगा, तो V equal to I R आपका इससे मैच करेगा। किससे मैच करेगा, ऑप्शन सी से आपका मैच करेगा। नेक्स्ट देखते हैं, बेकिंग पाउडर को गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है। तो बेकिंग पाउडर को गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है, तो इसमें कौन सी गैस निकलती है, तो यहाँ पर गैस निकलती है आपकी सी ओ टू गैस निकलती है। कौन सी निकलती है, सी ओ टू गैस निकलती है। एक विलयन का पीएच मान तीन है तब विलयन है। तो एक विलयन का पीएच मान तीन है तो विलयन कैसा होगा, तो विलयन आपका अम्लीय होगा। कैसा होगा, अम्लीय होगा। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी। नियॉन है, क्या है, नियॉन है। तो नियॉन क्या है, नियॉन एक अक्रिय गैस है। क्या है, नियॉन एक अक्रिय गैस है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका क्या करेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा, अक्रिय गैस।
तांबे का अयस्क है। तो तांबे का अयस्क क्या हो जाएगा? तो तांबे का अयस्क हो जाएगा मैलेकाइट। क्या हो जाएगा? मैलेकाइट जो है, मैकेलाइट या फिर मैलेकाइट जो है वो तांबे का अयस्क होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव है। तो प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? मीथेन है। क्या है? मीथेन है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन ए मीथेन। क्या हो जाएगा? मीथेन। नेक्स्ट है, पॉलीथीन निम्न में से किसके बहुलकीकरण से प्राप्त की जाती है? तो किसके बहुलकीकरण से प्राप्त की जाती है? तो एथीन की बहु बहुत किससे? एथीन के बहुलकीकरण से प्राप्त की जाती है। तो यहाँ पर इसको आप लोग करेक्ट कर लेंगे, एथीन क्या कर लेंगे? इसमें मिसप्रिंट हो गई है, एथीन कर लेंगे। क्या कर लेंगे? एथीन। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी है वो करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को कहते हैं। तो पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहते हैं? तो उसके मध्य भाग को हम लोग कहते हैं बीजांड। क्या कहते हैं? बीजांड। ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा? Option D. फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है। क्या है? फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है, यह आपको बताना है। बाएं अलिंद में, दाएं अलिंद में, बाएं निलय में, दाएं निलय में। तो फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है बाएं अलिंद में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पादपों में वायु प्रदूषण दूर कम करने की प्रक्रिया है। तो वायु प्रदूषण, पादपों में वायु प्रदूषण दूर कम करने की प्रक्रिया क्या होती है? प्रकाश संश्लेषण। क्या होती है? प्रकाश संश्लेषण द्वारा जो पौधे होते हैं वो वायु प्रदूषण को कम करते हैं। निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? यहाँ पर अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिका, डिंब वाहिनी। तो कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो ये है शुक्रवाहिका। क्या है? शुक्र जो वाहिका है वो मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। पुरुष में लिंग गुणसूत्र होते हैं। तो पुरुष में लिंग गुणसूत्र क्या होते हैं? यक्स वाई होते हैं। क्या होते हैं? एक्स वाई होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए करेक्ट हो जाएगा, एक्स वाई। नेक्स्ट है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है तो ये किसमें होता है? तो ये आपका ईस्ट में होता है। किसमें होता है? ईस्ट में होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट है, दूरदृष्टि दोष क्या है, इस दोषों को दूर करने के लिए क्या उपाय करने चाहिए। इसके बाद है यहाँ पर आपको आर वन प्रतिरोध दिया गया है, are to प्रतिरोध दिया गया है, आर थ्री प्रतिरोध दिया गया है, आर फोर ओम दिया, आर फाइव ओम दिया गया, आर फाइव ओम है वह बैटरी आठ वो अठारह वोल्ट है। इस परिपथ में प्रतिरोध व विद्युत धारा की गणना कीजिए। तो यहाँ पर ये जो सारे प्रतिरोध हैं वो किसमें लगे हुए हैं, तो ये सारे जो हैं वो श्रेणी क्रम में लगे हुए, किसमें लगे हुए हैं, श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं। तो आपको क्या करनी है, इसमें कुल प्रतिरोध बताना है और साथ में इसकी विद्युत धारा की गणना करनी है। यहाँ पर जो है ये सारे प्रतिरोध किसमें लगे हुए हैं, श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं। यहाँ पर किसमें लगे हुए हैं, श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं। आपको यहाँ पर वोल्टेज दे दिया गया है, आपको धारा निकालनी है और कुल प्रतिरोध निकालना है। तो श्रेणी क्रम में आपको पता है आर टोटल कितना होता है, R one plus R two जितने हैं सबको टोटल कर लेते हैं। और अगर हमको आई का मान निकालना है या धारा का मान निकालना तो आर इक्वल टू होता है वी अपॉन आई, तो आई बराबर हो जाएगा वी अपॉन आर. यहाँ पर आर की वैल्यू रख देंगे, वी की वैल्यू एटीन है, आई की वैल्यू आप लोग निकाल लेंगे। नेक्स्ट है तारे टिमटिमाते हैं और ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं, ये आपको बताना है। तो तारे टिमटिमाते हैं, ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है अपवर्तन किसे कहते हैं, अपवर्तन के नियम लिखिए। नेक्स्ट है पाँच सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस से पच्चीस सेंटीमीटर दूर रखा है, प्रतिबिंब की स्थिति, आकार तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो ये इसका आकार कितना होगा, तीन दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर होगा और ये वास्तविक और उल्टा बनेगा। कैसा बनेगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा। नेक्स्ट है अथवा में अगर आपको ये नहीं करना है तो आप ये वाला कर सकते हैं। ये चौबीस का ही क्वेश्चन का पार्ट है। इसके बाद अथवा में आँख की समंजन क्षमता का अर्थ समझाइए। किसी उत्तल लेंस द्वारा पृथ्वी में बनाने के लिए पृथ्वी में बनाने के लिए किरण आरेख खींचिए। जब वस्तु लेंस टू एफ वन की दूरी पर रखी हो तब प्रतिबिंब क्या बनेगा, और इसके बाद है जब टू एफ वन तथा अनंत के बीच रखी हो तब उसका प्रतिबिंब क्या बनेगा, और वो किसके द्वारा, उत्तल लेंस के द्वारा। किसके द्वारा, उत्तल लेंस के द्वारा। यहाँ पर कर लेंगे प्रतिबिंब, क्या कर लेंगे, प्रतिबिंब बनाने के लिए किरण आरेख बनाइए। नेक्स्ट है निम्न में से रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए, यानी कि आपको रासायनिक समीकरण दो दिए गए उनको आपको संतुलित करना है। नेक्स्ट है क्या होगा जब इथेनॉल की क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट से क्रिया कराई जाती है, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है कार्बन की कौन से दो विशिष्ट गुणधर्म हैं जिसके कारण कार्बन असंग यौगिक बना सकता है, तो उसकी संकलन की क्षमता जो होती है इसके कारण वो जो है असंख्य गुणधर्म बना सकता है, यानी असंख्य यौगिक बना सकता है।
नेक्स्ट है, बेकिंग पाउडर या खाने का सोडा का रासायनिक नाम व अणुसूत्र लिखिए, इसकी बनाने की विधि एवं एक रासायनिक सूत्र लिखिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आता है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। प्रतिस्थापन अभिक्रिया, साबुनीकरण, उदासीनीकरण क्या होता है अथवा किण्वन किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। तो आप क्या कर सकते हैं, दोनों अथवा में से कोई आप एक कर सकते हैं। नेक्स्ट है, बहुलकीकरण से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। नेक्स्ट है, एक तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए एवं संक्षिप्त वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए एवं संक्षिप्त वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, पुष्प में निषेचन के बाद होने वाले परिवर्तनों का वर्णन कीजिए। यानी कि पुष्प में जब निषेचन होता है उसके बाद क्या परिवर्तन होता है उसको आपको वर्णन करना है। मनुष्य में ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय अंग में होता है, उसके कार्यों को चित्र के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। इसके बाद इकतीस है आपका थर्टी वन, मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए और पाचन क्रिया का वर्णन कीजिए। अथवा में आपको दिया गया है, अंतःस्रावी ग्रंथियां किसे कहते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियां व बहिःस्रावी ग्रंथियों में अंतर लिखिए। मनुष्य में पाई जाने वाली विभिन्न अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम लिखिए। तो ये आपका जो क्लास टेंथ का हाफ ईयरली का क्वेश्चन पेपर हो जाता है, तो ये आपके एग्जाम के लिए वेरी हेल्पफुल होगा। तो आप इस क्वेश्चन पेपर को जरूर एक बार देख कर जाइएगा एग्जाम से पहले। और साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।